हेलो नमस्कार साथियों, कैसे हैं आप सभी लोग? तो उम्मीद करते हैं अच्छे होंगे। तो आज की क्लास आप लोगों के लिए बहुत गजब होने वाली है, वो है छंद। छंद की जबरदस्त क्लास है। आज की क्लास देखने के बाद आप छंद से कोई भी क्वेश्चन, किसी प्रकार क्वेश्चन बनेगा, कभी गलत नहीं होगा, मैं गारंटी देता हूं। और छंद सबसे इंपॉर्टेंट है कि हमें मात्राएं गिनना आना चाहिए। तो मात्राएं गिनना इतनी आसानी से सिखा देंगे आपको कि शायद ही आपने कभी सीखा नहीं होगा। तो आज की वीडियो लास्ट तक देखना, बहुत मजा आने वाला, बहुत जबरदस्त क्लास है, छंद जिसको बोलते हैं सर, ठीक है। तो कौन सी क्लास है हमारी? छंद। चलिए आज पढ़ेंगे हम छंद, और आज की क्लास में हमारा छंद खत्म, ठीक है। तो छंद देखो, छंद सबसे पहले एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनता है कि छंद किस धातु से मिलकर बना है। तो छंद हमारा किस धातु से मिलकर बना है, जल्दी से बताओ, किस धातु से मिलकर बना है? छंद, ठीक है, ये छंद, ठीक है, ये हलंत लगा है नीचे, याद रखना, ठीक है। इस धातु से मिलकर और क्या असन्न प्रत्यय लगकर, क्या असन्न प्रत्यय लगकर, प्रत्यय लगाकर, लगाकर हमारा क्या बन गया? छंद, ठीक है। छंद ऐसे भी लिख सकते हैं, चाहे ऐसे भी लिख सकते हैं, ठीक है। छंद पूरा बन गया, समझ रहे हो? चलो आप एक चीज बताओ, छंद सबसे इंपॉर्टेंट है, छंद होते कितने हैं? तो उससे पहले हम बात कर लेते हैं छंद में मात्राएं गिनना, मात्राओं का ही खेल है। तो पहले मात्राएं बता देते हैं, फिर आप आसानी से कर लेंगे, कोई भी क्वेश्चन कैसे भी आ जाए। अब एक चीज बताओ, आपके पास लिखा है मान लो कमल, तो बताओ कमल में कितनी मात्रा है, जल्दी से बताओ। और दूसरी ओर लिखा है आपका कमाल, तो बताओ इन दोनों में कितनी मात्रा है। तो जैसे आपके पास कमल लिखा, तो सबसे पहले आपको मात्राएं, तो मात्राएं आपको क्या होती है, एक लघु एक दीर्घ, ठीक है। तो आपको लघु मात्राएं, लघु मतलब छोटी मात्राएं, तो कौन कौन सी होंगी? एक तो छोटा आ होगा, एक तो छोटी ई होगा, एक तो छोटा ऊ होगा, दूसरा होगा हमारे पास ऋषि, ठीक है। और इसमें बाकी सारी चीजें थे, बड़ा आ, बड़ी ई, ठीक है, बड़ा बड़ी ए, ऐ, ओ, औ और बड़ो ऊ, सारी चीजें आ जाएंगी इसमें, ठीक है, समझ रहे? अब देखो, अब एक चीज बताओ, इसमें से जब भी छोटा आ दिख जाए, छोटी या छोटा ऊ और ऋषि दिख जाए, तो उसके लिए क्या सिर्फ एक मात्रा है ये वाली, जिसे हम इससे दर्शाते हैं, सिर्फ ऐसे डंडे से। और इसमें दो मात्राएं मतलब इससे एस से दर्शा देते हैं, उल्टा दो लिख देते हैं। जैसे दो कैसे लिखा जाता है, हम लोग दो ऐसे लिखते हैं, ऐसे लिखते हैं ज्यादातर, ठीक। इसमें क्या है, ऐसे बना दिया, ठीक है, याद रखना, ठीक। चलो अब देखो, अब जैसे यहाँ पे लिखा कमल, तो कहाँ पे आ की मात्रा, सिर्फ बड़ा आ की मात्रा दिखे तो दो बिंदु, तो दो हमें लिखना है ये वाली, तो हमारे सिर्फ एक है तो एक एक एक, समझ गए। और यहाँ पे लिखा है कमाल, तो एक माँ मतलब बड़ा आ की मात्रा है तो दो और एक, समझ गए, समझ गए मात्रा लगाना। अभी नहीं समझे, अभी तो बहुत आगे तक चलना है मात्राएं गिनने। मेन टॉपिक तो यही है कि मात्राएं गिनना कैसे आना चाहिए। अब जाके आपके पास लिखा है, आपके आपके पास लिखा है कर्म, एक जगह लिखा है कर्म, एक जगह लिखा है क्रम, तो बताओ इसमें कितनी मात्राएं हैं और उसमें कितनी मात्राएं हैं। तो जब भी आपको इंपॉर्टेंट चीजें देख लो, इंपॉर्टेंट चीज है ये, ठीक है, एग्जाम्पल, सॉरी इंपॉर्टेंट, चलो एग्जाम्पल बता रहे हैं क्या है। देखो जब भी आपको कोई आधा, देखो आधा शब्द दिख जाए, आधा अक्षर, ठीक है, सीधे ऐसे लिख दो, आधा अक्षर दिख जाए तब आपको क्या करना है, आधा अक्षर दिख जाए तो उसकी मात्रा की मात्रा उसके पहले वाले अक्षर के पास चली जाएगी, उसके पहले वाले अक्षर के पास चली जाएगी, पास चली जाएगी जाएगी। एक शर्त और है इसमें, उसके अक्षर आगे वाले अक्षर के पास चली जाएगी और दो से अधिक मात्राएं हो नहीं सकती, दो से अधिक हो नहीं सकती, अधिक हो नहीं सकती, मैक्सिमम मात्राएं दो होंगी। जैसे यहाँ पे लिखा है कर्म, तो कर्म देखो का के बाद आधा रा आएगा फिर माँ आएगा, तो का र म आधा रा आएगा, तो का को हम पहले वैसे तो सिंगल होता, लेकिन जो आधा रा है इसकी भी मात्रा यहाँ पे आ जाएगी, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा हमारे पास दो, उसके बाद माँ सिर्फ सिंगल एक, तो इसके पास कितनी मात्राएं होंगी तीन, ठीक। और इसके बाद देखो क्रम, तो क्रम मतलब रा ये पहले लिखा है क्रम, ठीक है, तो रा पहले लिखा उससे पहले कोई अक्षर नहीं, तो इसकी भी एक मात्रा एक मात्रा, ठीक है। ऐसे ही आपको लिखा अध्यापक, जैसे ये अध्यापक लिखा, दूसरा आपको लिखा दिखाई दे रहा है, दूसरा आपके पास लिखा अध्यापक, ये सिर्फ लिखने का तरीका हमने लिख दिया, ठीक। अब इसमें बताओ कौन सी मात्रा कितनी आएंगी, अध्यापक में कितनी मात्राएं होंगी और अध्यापक में अध्यापक में कितनी मात्राएं होंगी, तो बताइए आप, अध्यापक में और अध्यापक में कितनी मात्राएं होंगी। देखो कैसे पहचाने, हमने आपसे क्या पता एग्जाम्पल दिया, देखो आधा अक्षर दिख जाए तो उसकी मात्रा उसके पहले वाले अक्षर के पास चली जाती है, दो से अधिक मात्राएं नहीं होगी, पहले मात्रा चली जाए कोई दिक्कत नहीं। तो यहाँ पे देखो आ, आ का मतलब एक होता है, लेकिन आधा अक्षर दिख दिया, उससे पहले वाले के पास मात्रा चली जाएंगी, आधा अक्षर ये है उससे पहले वाले, तो यहाँ पे एक थी पहले, एक इधर आ जाएगी एक मात्रा, तो दो, ठीक है, ये हट गया, इसका काम खत्म। और यहाँ पे भी देखो बड़ा या या बना है ना, तो दो और पा एक और का एक, ठीक। अब यहाँ पे देखो, यहाँ पर देखो आधा अक्षर बना, उससे पहले वाले के पास मात्रा चली जाएगी, लेकिन वो पहले से डबल है, तो जो पहले से डबल है उसको अब कुछ नहीं मिलेगा, जो पहले से डबल है उसको अब कुछ नहीं मिलेगा, वो डबल ही रहेगा, ठीक है। तो भैया ये इसके पास अब नहीं आ सकता है, अब जाएगा कहाँ, तो अब भैया वो अब वो जाएगा कहाँ, अब इसको कहाँ ले जाओगे, अब वो कहाँ जाएगा बताओ। अब डबल वो आगे वाला पहले से डबल है तो वो उसको एक्सेप्ट नहीं करना चाहता, तो कहाँ जाएगा, तो भैया तुम जाओ कहीं पे डूब के मर जाओ, ठीक है, तो जाओ भैया तुम डूब के मर जाओ, तुम्हारा कोई काम नहीं है, ठीक है, तुम्हारा कोई काम नहीं है अब। तो ये डबल आया और एक और एक, तो यहाँ पे मात्राएं दो दो चार दो छः, दो दो चार दो छः, तो दोनों में छः छः मात्राएं आ गई, ठीक है। तो वो तो आपके ऊपर <laughs> डिपेंड करता है। जैसे मानो हमने लिख दिया आपको कल, कल्पना, इसमें बताओ कितनी मात्राएं हैं, ठीक है। उसके बाद हमने लिख दिया अर्पणा, ठीक है, दोनों में बताओ कितनी कितनी मात्रा है, कल्पना में कितनी है और अर्पणा में कितनी है, ठीक है, जल्दी से बताओ। उसके बाद हमने लिख दिया, यहाँ पे लिख दे रहा हूँ, चलो बाद में लिखूंगा, तो पहले इसमें बताओ। तो कल्पना में बताओ कितनी मात्रा है, तो का उससे उसके बाद क्या आधा ला है, इसकी मात्रा इसमें आ जाएगी, तो क्या हो जाएगी हमारे दो, फिर उसके बाद एक और इसके बाद दो, ठीक। अर्पणा देखो एक एक क्यों, ये आधा रहा है तो इधर इसके पास मात्रा आ जाएगी ना, तो दो हो जाएंगी, ठीक है, फिर पा है, फिर आठ दो, ठीक। जैसे लिखा है हमारे पास, लिखा है सर्प, दूसरा लिखा है हमारे पास सार्प, तो बताओ सर्प में कितनी मात्रा है और सार्प में कितनी मात्रा है। तो देखो सर्प लिखा है, दो आधा रा बना है, उससे पहले वाले पास मात्रा चली जाती है, तो यहाँ पे कितनी दो, पा पे एक ही रहेगी। यहाँ पे लिखा सार्प, सार्प तो दो है, लेकिन ये दो पहले ही सही है और ये वाला फिर चला जाएगा बाहर में क्योंकि वो पहले से डबल है, तो बस समझ गए, ठीक। अब इस तरीके से कोई भी कैसा भी क्वेश्चन देखो, मैंने बताया आध्यात्मिक, तो बताओ इसमें कितनी मात्रा है, बताओ जल्दी से बताओ। तो आध्यात्मिक आधा है ये, ये इधर जाएगा, इसके पास को कितनी हो जाएंगी मात्राएं, इसके पास कितनी हो जाएंगी जल्दी से बताओ, तो कितनी हो जाएंगी दो, ये गया, फिर आए दो। तमिक, तमिक जो आधा ता था इसके पास जाएगा, लेकिन वो पहले से डबल है तो इसके पास वो चला जाएगा, ये ये वाला ता ये चला गया भाड़ में, मिक छोटी की मात्रा लगी, कोई मतलब नहीं, एक ही और का एक, ठीक है। जैसे आपके पास लिखा है यहाँ पे अधीन, अधीन बताओ इसमें कितनी मात्रा है, तो जल्दी से बताओ। अधीन लिखा है तो आ से, आ से कितनी, जल्दी से बताओ आ से कितनी मात्राएं बनेंगी, तो आ से हमारी सिर्फ एक मात्रा, धीन मतलब बड़ी, बड़ी की मात्रा, तो कितनी दो, नाम है एक, ठीक है। ऐसे इसी प्रकार आपको लिखा है, देखो एक एक, बताओ एक एक लिखा है, अब बताओ एक एक में कितनी मात्राएं होंगी। अब यहाँ पे उलझोगे आप, क्यों उलझाएं भाई साहब, उलझने की कोई बात ही नहीं। जब यहाँ पे ए बनी है, ए और ए में हमेशा दो मात्राएं, तो दो मात्राएं, ए की मात्रा लगी है इसमें भी तो दो मात्राएं, और ये एक मात्रा, कितनी पांच मात्रा, ठीक है, समझ। जब आपको छोटो आ की मात्रा देखे, छोटी की, बड़ू की, वो छोटो की और ऋषि की, तब आपको एक मात्रा लगानी, बाकी सब में डबल मात्रा लगा डालो, ठीक है। जैसे लिखा है ओमन, फिर यहाँ पे लिखा है ओमन, यहाँ पे लिखा है ओमन, चलो ओमन में बताओ कितनी मात्रा है, तो ओमन में बड़ा ओ, छोटा ओ बने चाहे बड़ा ओ बने कोई मतलब नहीं, तो दो मात्राएं, एक मात्रा एक में। यहाँ पे लिख दिया ओमन औसत, चलो औसत लिखा, इसमें बताओ कितनी मात्रा है, तो चाहे छोटो आ, हमने क्या बताया, छोटो आ और बड़ो आ दोनों में क्या होता है, सॉरी डबल मात्रा है, ठीक है, तो इसमें डबल औसत, ठीक, तो इसमें क्या करेंगे हम, इसमें क्या करेंगे हम, दो मात्रा, एक मात्रा, एक मात्रा, ठीक है। तो मात्रा निकालना आप सीख गए होगे। तो अब चलते हैं हम अपने मेन टॉपिक की तरफ। किधर? मेन टॉपिक की तरफ। चलिए तो यहाँ से हम मिटालते हैं, स्क्रीनशॉट लेना है ले लो, थोड़ा सा पहले ले लेना, हमने मिटाल दिया। चलो अब देखो, अब एक चीज देखो, तो हमें पढ़ना है छंद। तो छंद कितने, छंद के भेद हमें क्या क्या पढ़ना होता है। देखो एक तो हमें पढ़ना होता है क्या, मात्रिक छंद, एक हमें वर्णिक छंद, एक हमें पढ़ना होता है मुक्त छंद। तो देखो मात्रिक छंद जिसमें मात्राओं का खेल हो उसे मात्रिक छंद कहेंगे भाई, हाँ। और वर्णिक छंद जिसमें बड़ों का खेल हो उसे वर्णिक छंद कहेंगे। मुक्तक छंद ये तो मुक्त हो गए, ना इसमें बड़ का खेल ना ही इसमें मात्राओं का खेल, तो उन्हें हम क्या कहते हैं, मुक्त छंद, ठीक है। तो हमें पढ़ना है सिर्फ मात्राएं, हमारा काम है। अभी हमने मात्राएं सीखी तो हमारे क्वेश्चन से भी मात्राएं वालों को पूछा जाएगा भाई साहब, और यही इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो ये सबको हटा के हमको पढ़ना है सिर्फ मात्रिक छंद। अब मात्रिक छंद भी भैया बहुत खेल करता है, कौन सा करना है, मात्रिक छंद। मात्रिक छंद ये भी कम नहीं है। देखो देखो इसमें क्या क्या पढ़ना है आपको। देखो एक सममात्रिक छंद, अर्ध सममात्रिक छंद और दूसरा विषम मात्रिक छंद। बस बस यही पढ़ना है। अब इनको कैसे हम पहचाने कि अर्ध सममात्रिक छंद कौन है, विषम मात्रिक छंद कौन है, सममात्रिक छंद। देखो सममात्रिक मतलब सम दिख रहा है तो समा सम मात्राएं होंगी, सम मात्राएं वो होगी जो दो चार छह आठ दस से कट जाएं, ठीक है। अब विष अर्ध सममात्रिक अर्ध सम भी होगी, इसमें विषम भी होगी, उसी के तो हम कहते हैं अर्ध समात्रिक, आदि सम, अब विषम सभी विषम, ठीक है। तो इस प्रकार हम पहचानें तो अर्ध सममात्रिक छंद और विषम मात्रिक छंद और सममात्रिक छंद। तो सबसे पहले हम पहचानेंगे सममात्रिक छंद कौन कौन से होते हैं, हमें पता होना चाहिए सममात्रिक छंद। तो देखो कौन कौन से होते हैं, इसकी एक Trick है, क्या है, चारों गीत याद रखना हरि के, ठीक है। चारों गीत किसके हैं, हरि के। चलो चारों गीत हरि के। देखो अब क्या क्या है इसमें, चारों गीत हरि के क्यों हैं, देखो चारों मतलब चापुर चौपाई, राफोर रोला, ठीक है, चौपाई रोला, और फिर देखो गीत गीतिका, फिर हरि के मतलब हरि गीतिका, ठीक है, समझ गए। अब देखो इसमें कितनी मात्राएं होती चौपाई में, सोलह सोलह मात्राएं, ठीक है, प्रत्येक चरण में सोलह सोलह, चार चरण और सोलह सोलह मात्राएं, ठीक है। रोला में कितनी मात्राएं, चौबीस मात्राएं, ठीक है। गीतिका में कितनी, छब्बीस मात्राएं, और हरिगीतना में कितनी, अट्ठाईस मात्राएं। देखो सम है, सोलह एक सम संख्या, चौबीस एक सम संख्या, छब्बीस एक सम संख्या, अट्ठाईस एक सम संख्या। अब चलते हैं अर्ध सममात्रिक छंद। देखो अर्ध सममात्रिक छंद की क्या होता है, देखो अर्ध में अब हमारे पास क्या क्या बचा, देखो क्या बचा, सॉरी देखो क्या बचा हमारे पास, दोहा, सोठा, दोहा हो गया, सोठा हो गया, और हमारे पास क्या क्या, बरबय, और हमारे पास क्या, उल्लाला, उल्लाला, उल्लाला। देखो इसकी Trick हम कैसे बनाएंगे, 200 बल्ले, क्या कितने बल्ले हैं, 200 बल्ले, 200 बल्ले, ठीक है, 200 बल्ले मतलब 200, दो मतलब दोहा, और 100 मतलब सोठा, बल्ले मतलब बा मतलब बरबय, और ला मतलब उल्लाला बल्ले, ठीक है। अब हमारे पास विषम मात्रिक छंद बचा, तो विषम मात्रिक छंद अब हमारे पास क्या बचा, तो इनकी भी बात कर लेते हैं। तो क्या बचा हमारे पास बताओ, तो क्या बचा, कुंडलिया और छप्पय। देखो कुंडलिया और छप्पय ये किस किस को मिला के, तो कुंडलिया तो वो देखो कुंडल लाओ वरना रो दूंगी, कुंडल लाओ वरना रो दूंगी, वो कहती कुंडल लाओ वरना रो देंगी, तो कुंडल लाओ वरना रो दूंगी, रो दूंगी मतलब रोला प्लस दोहा।
तो यार यही सोचती रहती हूँ बताओ काम निकला तो क्या बता बताओ। वो निकल तो निकला नहीं तो काम हो जाएगा।
तो ये क्या कहता है, छप्पय। छप्पय देखो क्या आता है, छप्पय कहता है, देखो क्या कहता है,
सोच के तो ज़्यादा सोचती हूँ तो और नहीं।
छप्पय कहता है देखो क्या, रोला,
ऐसी क्या क्या क्या
रो देंगी कैसे, उल्लाला प्लस उल्लाला, इससे बनता है छप्पय, ठीक है, समझ गए। अब चलो तो रोला प्लस दोहा, रोला में कितनी मात्रा है, चौबीस प्लस दोहा में, अब यहाँ पे अभी आपको बताएं दोहा में कितनी मात्रा होती है। चलो तो दोहा, दोहा मतलब दो अधिक होंगे इसमें, क्या, तेरह और ग्यारह, पहले और तीसरे चरण में तेरह तेरह है, और दूसरे और चौथे चरण में ग्यारह ग्यारह। सोठा में क्या होती है हमारी, ग्यारह और तेरह, इसमें कम हो जाती, ठीक है, इसमें पहले में ग्यारह और वो तीसरे में ग्यारह और दूसरे चौथे से में तेरह। अब बरवा में कितनी होती है, बारह और सात, और उल्लाला में कितनी कितनी होती है जल्दी से बताओ, पंद्रह और तेरह, ठीक है, पंद्रह और तेरह, पहले और तीसरे में पंद्रह और दूसरे और चौथे में तेरह तेरह मात्राएं, ठीक, समझ गए। अब देखो कैसे पहचानेंगे, अर्ध समात्रिक क्यों है? देखो यहाँ पे अभी आपको क्या देंगे विषम, लेकिन जब इनको ऐड कर दोगे ये सम हो जाती है, इसीलिए अर्ध समात्रिक छंद। इनको जोड़ो 24 हो जाते हैं टोटल, जोड़ने पर 24 हो जाते हैं, वैसे इनके ये विषम दिख रहे हैं। इनको जोड़ो, यहाँ पे देखो ये ये सम दिख रहा है लेकिन जोड़ने पर विषम हो जाता है। ये देखो अभी देखो विषम दिख रहे हैं, उसके बाद जोड़ने पर ये सम हो जाए, इसीलिए इनको बोलते हैं अर्ध सममात्रिक छंद। समझ गए? तो जब भी आपको कोई भी उदाहरण देखे उसकी मात्रा पता हो तो आप पहचान लेंगे सममात्रिक या अर्धसमा। ये तो भैया पूरा विषम मात्रिक छंद है, ठीक है। कौन? कुंडल और छप्पा है, ठीक है, छपाक कुंडल, छपाक कुंडल, ठीक है, याद रखना। अब चलो देखो, अब हमने अपने मात्राएं आपको बताई, अब आपको कोई उदाहरण दे दिया गया, अगर उदाहरण दे दिया गया, आप अगर ये पता है आपको कि इसमें चौपाई में सोलह सोलह, चौपाई चार चौकू सोलह, रोला रोला ट्वेंटी फोर आवर्स रोला, रोजा बेटा ट्वेंटी फोर आवर्स हो सकता है कुछ ना कुछ आपको मिल जाए। गीतिका, गीतिका गीत गाते रहा छब्बीस छब्बीस, हरि गीतिका अट्ठाईस, ठीक है, हरि गीतिका, हरि दो अक्षर और जुड़ गए, गीतिका में छब्बीस थे, हरि और जुड़ गए तो अट्ठाईस हो गए। दोहा मतलब पहले में तेरह और ग्यारह, सोठा दोहा में दो मतलब पहले वाला दो अधिक होंगी उसमें, सोठा में ग्यारह तेरह, बरवे में बारह सात, उल्लाला में पंद्रह अट्ठाईस, ठीक है, इसमें चौबीस और तेरह ग्यारह, इसमें रोला में देखो चौबीस और उल्लाला में पंद्रह तेरह, ठीक है। चलो अब हम एक उदाहरण आपको बताते हैं, फिर मात्राएं गिनना बताते हैं। चलो हम कोई उदाहरण लेते हैं चौपाई, और यहाँ से स्टार्टिंग पहला इसका ले लेते हैं और इसका ले लेते हैं। चलिए चौपाई ले लो, तो आपको चौपाई कोई मालूम है? चौपाई दोहा हमारे पास आपको पता है, चौपाई, चौपाई अपनी वही ले लो, अपने बजरंग बली की और वो ले लो, क्या ना बजरंग बजरंग बली की चौपाई ले लो। तो जय हनुमान ज्ञान गुण सागर, जय के पिस देवपति लोक जागर, राम दूत अतुलित बल धामा, अंजन पुत्र पहुंच सतनामा। तो ले लो, देखो यहाँ पे लिख लेते हैं, ठीक है। चलो जय हनुमान ज्ञान गुण सागर, ठीक है, जय कपीस तिहु लोक उजागर। चलो अब ये उदाहरण आपको लिखा, लेकिन आपको ये नहीं मालूम कि भैया ये किसका, ये चौपाई है, सोटा है, रोला है, दोहा है, क्या है। जब कुछ नहीं मालूम होता तब क्या करो, तुरंत हमने अब आपको बताई थी मात्रा निकालना। तो जय एक मात्रा एक मात्रा, हनुमान छोटो की मात्रा है कोई मतलब नहीं, एक मात्रा एक मात्रा, मान बड़ा की मात्रा है तो दो एक, ज्ञान ज्ञान बड़ाओ की मात्रा है ज्ञान, गुण एक मात्रा एक मात्रा, सागर दो एक एक। तो देखो हमने आपको बत, क्या बता रहा हूँ मैं, चौपाई बता रहा हूँ, ये क्या है चौपाई लिखिए। तो अभी आपको नहीं पता क्या है, अभी आपको नहीं पता चौपाई है क्या है, ठीक है, मात्राएं लिख लो पहले। तो जय हनुमान ज्ञान गुण सागर, जय कपीस, तो कपीस तिहु तिहु लोक उजागर। देखो छोटी बड़ी की मात्रा दो, छोटी की मात्रा एक, अगर छोटो ओ की मात्रा तो दो, ए की मात्रा तो दो, ऐ की मात्रा तो दो, ठीक है, और बड़ो ओ की मात्रा तो दो, याद रखना, ठीक। अब देखो आपको क्या पता है कि इसमें क्या है, तो देखो देखो क्या हो रहा है, एक जय हनुमान ज्ञान गुण सागर, जय कपीस तिहु लोक उजागर। देखो एक दो कितने हो, दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह तेरह चौदह पंद्रह सोलह, कितनी मात्रा होंगी देखो एक दो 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 चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह तेरह चौदह पंद्रह सोलह, सोलह। नीचे वाले में देखो एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह तेरह चौदह पंद्रह सोलह, तो सोलह सोलह मात्राएं, यानी कि सोलह सोलह मात्राएं क्या हो गई हमारे पास, चौपाई, चौपाई हो गई, ठीक। अब मान लो यहीं पे हमने आपको लिख दिया दोहा, चलो हम दोहा लिख देते हैं। तो हम लिखते हैं पहले, पहले मात्रा के बाद हम पता लगाएंगे कि ये दोहा है, तो दोहा हमारा क्या होता है, चलो हटाए, चलो देख लो आप, स्क्रीनशॉट ले लो। चलो तो देखो और भी चीज़ें हमें याद करने के, देखो हमारे पास गति लगा होता है, देखो अभी पहले हम एक उदाहरण लिखा है, तो उदाहरण देखो श्री हनुमान चालीसा दोहा, श्री गुरु गुरु चरण, वो वाला लेते हैं थोड़ा सिंपल वाला, तो आपको याद भी रहेगा। देखो पवन तनय संकट हरन मंगल मूर्ति रूप राम लखन सीता सहित हृदय बसहु सुरभूप। ठीक, अब चलिए बताइए, तो भाई पवन तनय संकट हरन मंगल मूर्ति रूप राम लखन सीता सहित हृदय बसहु सुरभूप, ये लिखा है। तो आप कैसे पहचानेंगे ये क्या है? तो चलिए ये स्टार्ट करो अपनी मात्राओं का खेल। तो पवन एक मात्रा एक मात्रा एक मात्रा, तनय एक मात्रा एक मात्रा एक, संकट अंक की बिंदी लगी दो मात्रा एक मात्रा एक, हरन एक मात्रा एक मात्रा एक, मंगल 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 नहीं मंगल मंगल, ठीक है, मूर्ति मूर्ति तो मूर्ति रूप, ठीक। चलो राम लखन सहित, राम लखन सीता सहित हृदय, हृदय देखो आ रा जो है, रा से पहले कोई अक्षर ही नहीं है तो ये रा गया फाड़ में। हृदय बसऊं सुर भूप। चलो देखो ना, राम मतलब बड़ा मतलब दो मात्राएं, लखन एक कोई मात्रा नहीं, डब, डब बड़ा मात्रा लगी है, बड़ा है, सहित एक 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 हृदय, और रा के आगे कोई है ही नहीं अक्षर तो कहाँ दो मात्राएं लगाएंगे, ठीक है। बसऊं सुर भूप बड़ों की मात्रा, ठीक। अब देखो इसमें क्या हो रहा है, देखो जोड़ो, राम लखन वो पवन तनय संकट हरन, मंगल मूर्त रूप, राम लखन सीता सहित हृदय बसों सुरभूप। अब देखो यहाँ पे क्या क्या चीजें होती हैं, तो कहीं कहीं पे देखो चरण होते हैं, ठीक है, गति होती है, यति होती है, ठीक है, और चरण गति यति, ठीक है, और देखो और क्या क्या होते हैं, कुल चीजें होती है तीन चार, देखो हम बता दें आपको। देखो गण होते हैं, हमने आपको गण लिखवा दिए, चरण देखो गण होते हैं, ठीक है, तो क्या होते हैं चरण, गति, यति, गण, और क्या नाम तुक होते हैं, तुक तुक। बाकी आपको देखो मतलब संख्या होती है, क्रम होता है, ठीक है, संख्या क्रम, समझ गए। चलो अब देखो चरण क्या होते हैं, चरण कितने, चार चरण। देखो चरण के बाद ये निशान, ये किसका निशान है, यति का, ठीक है, मंगल मूर्त रूप, ये यति लगा, फिर एक चरण, दो चरण, तीन चरण, चार चरण, ठीक है। गण, गण इसे कितने गण हैं इनके, वो गण के हिसाब से, ठीक है। तुक मतलब सुरभूप, मूर्त रूप, भूप, ये हो गए हमारे तुक, ठीक है, समझ रहे। चलो अब देखो इसमें कितनी मात्राएं, देखो यहाँ पे यति लग गई, ठीक है, याद रखना। तो देखो एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह तेरह, तेरह के बाद यति लग गई, तो पहले में तेरह हो गई, यति लग गई, तो दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह, ग्यारह आ गई। उसके बाद देखो यहाँ पे दो और तीन, दो एक तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह तेरह, तेरह, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह। तो देखो कहाँ पे होती है तेरह ग्यारह तेरह ग्यारह, तो देखो तेरह ग्यारह मात्रा कहाँ पे होती है, मात्रा हमारे के लिए तेरह ग्यारह, तो हमारे पास ये क्या हो गया दोहा, तो क्या होगा दोहा। पहले में, पहले चरण में देखो पहले और तीसरे में कितनी होती है तेरह तेरह मात्राएं, और दूसरे और चौथे चरण में कितनी ग्यारह ग्यारह मात्राएं। तो पहले और तीसरे, पहला दूसरा तीसरा, पहले दूसरे में तेरह तेरह मात्राएं, और उसके बाद दूसरे और चौथे में ग्यारह ग्यारह मात्राएं, ठीक है। और दोहा में क्या होता है, पहले और तीसरे में ग्यारह ग्यारह मात्राएं और दूसरे और चौथे में तेरह तेरह मात्राएं, ठीक है, तेरह तेरह मात्राएं। इसी प्रकार पहले और पहले और तीसरे में क्या क्या बारह बारह मात्राएं, और दूसरे और चौथे में सात सात मात्राएं, ठीक है। चलो समझ गए? तो उम्मीद है आपको ये क्लास अच्छी लगी होगी, हर चीज़ समझ गए। बस कुल मिला के आपको मात्राएं सीखना, जैसे ही मात्रा आप सीख जाएंगे आप अपने आप अंदाज लगा लेंगे कि यहाँ पे हो क्या रहा है। तो एग्जाम्पल आपको ऐसे दिया जाएगा, बस आप क्या ना इनकी मात्रा निकालो, आप समझ जाओगे कि दोहा है या सोठा है या रोला है क्या है, ठीक है। चीज़ें समझ गए होंगे, मजा आया आज की क्लास में, सच बचाना। तो क्लास को यहीं पे समाप्त करते हैं। बाकी क्लास कैसी लगी ये कमेंट में जरूर बताना। तो आज की क्लास वाकई में ज़बरदस्त लगी कि नहीं, मात्राएं निकालना आज के बाद आप कभी भूलोगे तो नहीं। तो बहुत ज़बरदस्त क्लास थी, आज के बाद आप छंद कभी नहीं भूलोगे, मैं गारंटी देता हूँ। अगर आपने छंद इतनी आसानी क्लास में पढ़ ली है ना, तो आज के बाद आप छंद कभी नहीं भूलोगे और चार नंबर कम से कम क्लियर हो जाएंगे आज की क्लास लेने के बाद, ठीक है। तो चलिए आज की क्लास को यहीं पर समाप्त करें, बने रहिए हमारे साथ। जय हिंद, जय भारत।